Hello friends, how are you? तो आप सभी का इस nifty और bank nifty एनालिसिस सेशन में बहुत बहुत स्वागत है और आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे और हमारी वेबसाइट पे फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है। और आप में से जिन लोगों ने भी अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, नए हैं, वो सब्सक्राइब करें और बेल बटन भी प्रेस करें ताकि जो nifty bank nifty के हम डेली, वीकली, मंथली एनालिसिस डालते हैं उनको आप देख के उन लेवल्स को यूज़ करके और उसका बेनिफिट ले सकें। तो आज की प्रॉफिट्स की पहले से आप सभी लोगों ने बहुत अच्छा मुनाफा बनाया होगा इस बाइंग में, तो आप सभी को पहले इस प्रॉफिट की आज के अच्छे दिन की ढेर सारी शुभकामनाएं। और कल एक्सपायरी है तो कल एक्सपायरी बड़ी स्पेशल रहती है और हम सभी कुछ बड़ा ढूंढते हैं एक्सपायरी वाले दिन की क्या कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम कल की तैयारी आज करेंगे और कल की क्या स्ट्रैटेजी रखनी चाहिए nifty और bank nifty में, ओवरऑल क्या व्यू है, क्या लग रहा है, वो सारी बातें हम इस वीडियो में आने वाले 8 से 10 मिनट में डिस्कस करेंगे। जो भी आप में से जो भी लोग हमारी 9 और 10 तारीख की लाइव ट्रेनिंग को ज्वाइन करना चाहते हैं, कुछ ही सीट्स बाकी है जो है लाइव ऑनलाइन ट्रेनिंग है, इसे ज्वाइन करने के लिए इसी नंबर पे कॉल या व्हाट्सअप करें, या हमारे पेड Telegram Channel को ज्वाइन करने के लिए भी हमें सेम नंबर पे ही कॉल या व्हाट्सअप करें। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं nifty के साथ। आज हम शुरुआत करेंगे। आज nifty में जो हुआ एक बहुत अच्छा टर्न अराउंड आया। आप में से जिन लोगों ने भी हमारा Telegram Channel ज्वाइन किया उनको हमने अपडेट किया कि ये बाइंग जोन है, कम्युनिटी में भी पोस्ट किया कि यहाँ पे ख़रीदें bank nifty को। आप देखिए nifty ने कल के दिन का जो लो लगाया था, पहले हम साइकोलॉजी और प्राइस एक्शन डिस्कस करेंगे, इधर उधर की बातें नहीं। तो कल के दिन का जो लो लगाया था nifty ने 11,861.90, ठीक है, यानी ऑलमोस्ट 62 का ये जो लो लगाया था कल के दिन में nifty ने। अब आज क्या हुआ, nifty कल के दिन के लो के नीचे गई, कल के दिन के लो को आज nifty ने पियर्स किया and it made a low of 11,850.25, यानी कल के लो को थोड़ा पियर्स किया 12 पॉइंट से and then it took a turn around, ठीक है। अब दो बातें थी, एक पहली बात तो ये थी कि nifty जो स्पॉट में है वो 11,850 से 11,900 के बीच में चल रही थी। दूसरी तरफ अगर हम bank nifty future को देखें तो bank nifty future में कल लो लगाया था 11,912 रुपये 95 पैसा, यानी ऑलमोस्ट 11,913 and today it made a low of 11,885 and then it took a turn. तो अगर हम देखें तो nifty future साइकोलॉजिकली 11,900 को नहीं छोड़ रही थी, ठीक है। आप साइकोलॉजी देखिए क्या होता है कि लोगों के सेंटिमेंट्स जो राउंड फिगर वाले नंबर्स होते हैं वो उनको हम साइकोलॉजिकल लेवल्स कहते हैं। जैसे 11,900, now this is a psychological level, 11,850 को नहीं कहेंगे। तो nifty future साइकोलॉजिकली अगर हम देखें तो 11,900 को नहीं छोड़ा, नीचे गई 15 पॉइंट, वहाँ पे थोड़ा कंसोलिडेट किया and then it took a turn around. And now you see one thing, this is an area where least people are interested in buying. Am I right or wrong? ये वो जगह है, वो स्थान है जहाँ पे सबसे कम लोग बाइंग करना चाहते हैं and not least people are only interested in buying, most of the people are interested in selling here. अब लॉजिक क्या है उसके पीछे कि भाई ये तो गिरती ही आ रही है, लेकिन if you remember every time this I used to say that there is no point in selling after a fall. जब एक फॉल ऑलरेडी आ चुका है तब बेचने का कोई मतलब नहीं बनता है बाजार में। Buy the dips and sell the rips, और you can say sell the rise. तो ये कितना डिक्लाइन था right from, let me look at it, 12,012.80. This is a chart of future. तो 12,000 का एक जो साइकोलॉजिकल लेवल था, पहले फ्यूचर ने उसको पियर्स किया, फिर नीचे आई, फिर 11,900 के around it was just hovering around that 11,900 level. Now when you are sitting at 100 points correction, what you are expecting? Already I have told you that this is a bullish market and this is a bullish market which is overbought and overvalued. But as a trader, जब हम दो दिन के डिक्लाइन पे ऑलरेडी बैठे हैं and third day it also given you a nice decline from the morning, and then what you are expecting that this should continue? Yes, अगर बाजार में वीकनेस होती तो this should have continued, लेकिन if it has taken a turn around, और आप देखिए ये बड़ी कैंडल बनने के बाद भी इतना रिस्पेक्ट ही नहीं कर रही है बाजार इस बड़ी कैंडल को, फॉलो थ्रू नहीं आया बाजार में, it gone sideways.
तो एक डल मार्केट, एक साइडवेज मार्केट जो प्रीवियस डे लो के आसपास हॉवर कर रहा है, either it has to give a decisive breakdown और it has to take a turn around. दो चीज़ें यहाँ पे हो सकती है, या तो यहाँ पे कि डिसाइसिव ब्रेकडाउन दे कि भाई ठीक है, enough is enough, now I am not able to hold this 11,900 zones, let me fall further. तो हम मानते कि यहाँ आपको इसको नहीं होल्ड कर पाई और निकल गई। लेकिन जब यहाँ पे ये हॉवर करने लगी, जब यहाँ पे ये साइडवेज हो गई, कंसोलिडेट हो गई, it means it is preparing itself for something big, and that big, because today was expected to be a trending day, this was big enough. Got the logic? तो इस बाजार में आपको ये साइकोलॉजी समझनी पड़ेगी। जब ऐसा लगेगा कि बस अब तो गया, तभी वहाँ से वो बाइंग आएगी। And if you see, it has turned from 11,900 और nifty जो स्पॉट में हुई है वो टर्न हुई है 11,850, यानी 11,850। अब पिछले, ओके, या here you can see 1 2 3 4 5, let me mark for all of you, let me choose a better colour. So अगर हम पिछले 5 दिनों से देखें, 1 2 3 4 एंड 5, 5 दिनों से ये जो हमारी लोअर बाउंड्री थी, यस, और this one and this was the upper boundary. अब क्या हुआ आज, it has given you a sharp up move and right from the lower boundary it touched the upper boundary. And if you all remember, on the free channel and on the community post I have immediately posted, and मैंने कब पोस्ट करवाया, जब यहाँ पे थी, when the rally has not started, कि yes we are long and this is the best zone to buy, and just after that it has rallied up almost 700 points in a single day. तो ये दर्शाता है कि ये जो जोन था वो पावरफुल था, बाज़ार में बाइंग आनी थी, बाज़ार में लोगों ने ख़रीदा हुआ है और ये बाज़ार कंटिन्यू किया। दूसरी बात, अगर हम nifty bank ये स्पॉट का चार्ट है देखें तो पिछले 1 2 3 4 5 दिन से इसी जोन में थी। इस दिन का जो लो था 29,800 एंड 987 और आज 30,013 यानी 30,013, यानी 30,000 का जो लेवल है, 30,000 का जो साइकोलॉजिकल लेवल है nifty उसको अच्छा bank nifty वहाँ पे अच्छा सपोर्ट ले रही है। And that zone worked today.
और उसके बाद क्या हुआ, वहाँ से 700 तक की रैली आई। तो this was a fantastic rally and it was a great learning and great profitable day. We all made money and all the traders, all the people who are even in the free channel made good profit. So congratulations again guys. और मेरा मानना ऐसा है कि ये बात सही है, this market is overvalued, expensive, but this turn around should not get finished before 12,100। तो मेरा ऐसा मानना है कि ये जो 11,900 से जो परिवर्तन आया बाज़ार में, जो टर्न अराउंड आया है, ये वापस 12,100 तक जाना चाहिए, because this will not get completed in a hurry. तो ये जो रैली है इसका अपर बाउंड्री, अगर आपको मंथली एनालिसिस याद होगा नवंबर मंथ का, तो 12,100 120 का जो जोन है, I am now expecting that this rally should accentuate or extend on the up direction and that should be around 12,100। तो 12,100 तक ये जो रैली है ये एक्सटेंड होनी चाहिए, because अब कारण क्या है इतने कॉन्फिडेंटली बोलने का, this is showing me the real strength. You see the kind of candles which has made. तो ये इतनी जल्दी ख़त्म होने के लिए रैली नहीं आई है। और दूसरी बात, a lot of people told me that मैं 12,000 का पुट बाय कर लूँ, मैं ये, don't buy the puts for tomorrow. At least take a piece of advice of mine, don't buy any put for tomorrow, because आज अगर टर्न अराउंड हुआ है तो कल क्या हमारा कर्तव्य बनता है कि हम जो डिप आए उसमें एंटर करें, ताकि ये जो रैली है nifty में जो 12,100 तक की हमको लग रही है, bank nifty में ये 31,000 30,900 तक की 800 850 की रैली जो है, ये रैली में हम पार्टिसिपेट कर सके। ड्रॉडाउन हमने पता है इस पॉइंट ऑफ टाइम पे, तो जब आपको पता है कि जाने को क्या है और मिलने को क्या है, फिर क्या टेंशन है, ठीक है। तो this rally and out of two bank Nifty look stronger no doubt, but मेरा मानना है कल की एक्सपायरी के लिए पुट मत खरीदिए। जो भी डिप हमको मिलेगा उसमें हम एंटर करके इस लॉन्ग डायरेक्शन को, भाई मार्केट ने जो टर्न अराउंड लिया है, इस टर्न अराउंड की, इस रैली की जो मार्केट ने दिखाई है, या दूसरे शब्दों में ये जो पैसा मार्केट में पंप इन हुआ है, इसकी हम इज्जत करते हैं और इसलिए हम इस रैली में पार्टिसिपेट करने के इच्छुक हैं। और इस वजह से हम जो डिक्लाइन आएगा, जो डिप आएगा, उसमें खरीदने में इंटरेस्टेड हैं। That's it.
Got the logic? Very clear cut statement. ठीक बात है। तो ये दो बातें हैं जो पर्सनल बायसनेस है, this is not any investment advice, आपकी मर्जी है, लेकिन this is how I look at the charts और जैसे कैंडल कह रही है वो हम आपको बता रहे हैं। दूसरी बात, मार्केट में लोग क्या कहते हैं, ये जो भी कह रहे हैं कि गिरना चाहिए, टॉप बन गया है, ये हो गया, where is the top? I have seen a lot of people today telling top बन गया, टॉप बन गया। भाई टॉप की परिभाषा क्या है, कोई बताएगा? अगर ये there is no sign of top which has already made today, आज तो ये जो साइन दिखा रहा है ये तो ऑलरेडी रैली स्टार्ट होने का, टर्न अराउंड का साइन है। There is no sign of a top in on the charts. ये टॉप का साइन था, अग्रीड, ये तो टॉप का साइन नहीं है। तो as per me there is no top which is made on Nifty और bank Nifty so far. Point number 2, ये जो रैली है ये एक्सटेंड हो सकती है और मुझे लगता है कि ये एक्सटेंडेड रैली जो आई है वो bank nifty में 31,000 और nifty में 12,100 तक nifty को लेके जाना चाहिए इस नवंबर सीरीज़ में। Then it should again go sideways. तो अभी जो काम है वो यही है कि हम इस बाज़ार को कल और परसों के लिए डिप्स पे खरीदें। एक और अच्छा हफ्ता हमारे लिए है बाज़ार में लॉन्ग्स को प्ले आउट करने का, ठीक है। अब हम बात करते हैं लेवल्स की, जिसमें आप सभी ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं। ये था साइकोलॉजिकल और प्राइस एक्शन थ्योरी। दूसरी बात ये है कि एक आपको डॉलर की बात भी बता दूं लेवल्स के पहले। डॉलर ने एक टर्न अराउंड लिया है, इसने पिछले दो बार से डॉलर 71 के नीचे जाती है, पियर्स करती है, फिर रिवर्स हो रही है। इस बार फिर से 70.67 तक गई, फिर से पियर्स किया। मेरा मानना है कि आने वाले समय में डॉलर 70.40 तक जा सकती है। ये इसका पहला टारगेट है और इसका stoploss रखना चाहिए 70.6567 के आसपास। और फर्स्ट टारगेट जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं डॉलर में वो 70.43 और second target should be around 71.43 and final target around 71.71। तो अच्छे टारगेट से बुलिशनेस लग रही है और काफ़ी समय से डॉलर का बाज़ार साइडवेज है, लेकिन पैसा बन रहा है, इसलिए आप इसको यहाँ पे खरीद सकते हैं। ये हमारा ड्रॉ डाउन है, एक डबल बॉटम जैसा भी बना है, वापस इन हाइस के आसपास डॉलर जा सकती है, ठीक है। तो ये था डॉलर के बारे में। अब हम बात करेंगे सीधे लेवल्स की। तो स्पॉट का चार्ट हम ओपन करते हैं।
कल का जो दिन है, कल जो थर्सडे एक्सपायरी है वो मेरे हिसाब से साइडवेज रहने वाली है। अच्छा गाइस, आपको अगर वीडियो पसंद आती हो, आपका कोई भी सुझाव हो कमेंट्स में ज़रूर कमेंट करके बताएं। और कल थर्सडे है, कल हम लोग अपनी फ्री ट्रेड्स आप सभी के साथ शेयर करते हैं, तो कमेंट में हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक दी हुई है, तो टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन करें जहां पे हम कल अपने फ्री ट्रेड्स शेयर करेंगे। तो कल के दिन में जो पहला रिवर्सल ट्रेड बनेगा, और कल का दिन स्पेशली हमको लग रहा है कि साइडवेज रहने वाला है nifty और bank nifty का। जो क्रीम था, जो एकदम प्रीमियम स्विफ्ट बाइंग थी जिसको हम कहें, वो स्विफ्ट बाइंग आज ऑलरेडी बाज़ार में हो चुकी है। अब आज जैसा मज़ा बाइंग में कल आ जाए ऐसा एक्सपेक्टेड नहीं है। कल का बाज़ार साइडवेज और वोलाटाइल रहने वाला है, इसलिए आप सभी से गुजारिश है कि अगर आप ऑप्शन प्ले करते भी हैं तो कल की एक्सपायरी का नहीं करें, आप 28 नवंबर की एक्सपायरी का ऑप्शन प्ले कीजिए, वहाँ पे थीटा की प्रॉब्लम नहीं होगी, हमारे पास टाइम काफ़ी रहेगा। तो कल के ये ऑप्शंस नहीं खरीदने चाहिए आइडियली। और अब आज जो nifty बंद हुई है 11,960 पे, कल अगर पहले गिर के यहाँ पे आती है 11,920 जोन्स में, तो मेरे हिसाब से ये जो Reversal long बाइंग है, this is the best buying, क्योंकि ये ट्रेंड के साथ भी इन लाइन है। और अगर ये डिप मिलता है तो यहाँ पे चाहे आप फ्यूचर खरीदिए चाहे ऑप्शंस खरीदिए, सही जगह खरीदा है तो सम्मान बाज़ार में मिलेगा और वो रिवॉर्ड आपको प्रॉफिट के रूप में क्रेडिट होता है। तो यहाँ पे हम खरीदेंगे और टारगेट हम फिर से इसका रखेंगे 12,000, 12,008। दूसरी बात है, अगर पहले ऊपर जाती है तो कल के दिन का आज का जो हाई था 12,000 का, यहाँ से अगर ऊपर जाती है और यहाँ पे फेल होती है वापस कल के हाइज के आसपास, तो हम फिर से यहाँ पे एक Reversal Short ट्रेड ले सकते हैं 924 के लेवल्स के लिए। ये फॉल अगर एक्सटेंड होता है तो this is your target number 1 and this is your target number 2। लेकिन still because of today's move I am carrying the long biasness, और मेरा मानना है कि शॉर्ट किया जा सकता है अगर 12,000 के ऊपर फेल होती है, और अगर फिर से फेल होती है तो जैसे आज का डिक्लाइन मिला या ऐसा ही आपको यहाँ से डिक्लाइन मिलेगा। ये टारगेट आने के चांसेस कम हो जाते हैं, ठीक है, क्योंकि आप ट्रेंड की डायरेक्शन में नहीं है, ट्रेंड की डायरेक्शन में नहीं है तो 70-80 पॉइंट नहीं, लेकिन हाँ 30-40 पॉइंट का फॉल आपको आराम से मिल सकता है। और अगर ये गिर के हमको 920 के जोन्स में यानी 11,920 जोन्स में मिलती है तो फिर हम 12,008 का फर्स्ट टारगेट रखेंगे और कुछ पोजीशंस ओपन रखिए ताकि हमारे पास एक रूम रहे, अगर रैली एक्सटेंड होती है तो 12,050 तक भी कल जा सकती है। तो ये nifty का सेटअप है, ये सारे लेवल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। और कल मुझे ब्रेकआउट ट्रेड एक्सपेक्टेड नहीं है, इसलिए today I won't be discussing any breakout level, but वो लेवल्स जो हैं चार्ट पे दिए हुए हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। और आज जो bank nifty बंद हुई है वो हुई है 30,584 पे। अगर हमें सौभाग्य से ये डिक्लाइन मिलता है 30,420 जोन्स में, तो इस जोन में यानी 30,400 के आसपास हमें वापस bank nifty बाय करना चाहिए। और इस बार हम जो बाय करेंगे उसका टारगेट रखेंगे 30,798, यानी 30,800, 30,800 अप्रॉक्सीमेटली। तो उसका हम टारगेट रखेंगे फिर लॉन्ग ट्रेड में। और अगर वहाँ से भी ऊपर जाती है तो 30,986 जो 31,000 का मार्क है उस वहाँ तक nifty bank जा सकती है। लेकिन this is the safe haven. अगर आप उतना नहीं भी करना चाहते हैं तो ठीक है, 100-200 पॉइंट मिस हो वो प्रॉब्लम नहीं है, अगर आपने यहाँ पे 400-500 पॉइंट बुक कर लिए हैं तो अगर आप सस्ता खरीद रहे हैं और यहाँ भी निकलते तो आपको उतना ही मिलेगा जितना ऊपर ख़रीदने वाले को मिलेगा। इसलिए ये 400 पॉइंट्स अगर कल की एक्सपायरी में आपको मिलते हैं तो यहाँ आप फुल प्रॉफिट बुक करके भी एग्जिट कर सकते हैं। तो ये दो लेवल थे। Reversal Short के केस में अगर पहले 30,800 तक जाती है और फिर पलटती है तो यहाँ पे हम शॉर्ट ट्रेड भी ले सकते हैं 100 पॉइंट 80 पॉइंट के stoploss के साथ 200-250 पॉइंट के टारगेट्स के लिए। तो ये सारे लेवल्स चार्ट पे मेंशन है। लेकिन बेस्ट ट्रेड हमेशा ट्रेंड की डायरेक्शन में होता है, जो आपको पेनलेस मनी देता है और स्मूथ पैसा देता है। तो nifty और bank nifty में ये व्यू था। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, कमेंट्स ज़रूर करें। और हमारी पेड ट्रेनिंग्स है 9th और 10th नवंबर को, उसको ज्वाइन करने के लिए या चैनल ज्वाइन करने के लिए हमें इस नंबर पे Call या व्हाट्सएप ज़रूर करें। Thank you so much guys, wishing you all abundance of success. May God bless you all. Bye bye, take care.